प्रदेश में आगामी विधानसभा चुनाव के साथ कांग्रेस ने लोकसभा चुनाव की तैयारियों का बिगुल भी बजा दिया है। कांग्रेस केंद्रीय नेतृत्व द्वारा Rajasthan में लोकसभा चुनावों की तैयारियों के लिए हाल ही में नियुक्त किए गए Observer आज अपने अपने लोकसभा क्षेत्रों में पहली बैठक लेते दिखे। Rajasthan में लोकसभा चुनावों के लिए नियुक्त चीफ Observer मधुसूदन मिस्त्री के दौरे के बाद अब पार्टी मिशन 2024 फतेह की रणनीति पर युद्ध स्तर पर कार्य कर रही है। इसी सिलसिले में आज सभी पर्यवेक्षकों ने लोकसभा पार्टी की जीत की संभावनाओं को तलाशने की कवायद शुरू की। Rajasthan के चीफ Observer वरिष्ठ कांग्रेस नेता मधुसूदन मिस्त्री ने 25 लोकसभा सीटों की फीडबैक रिपोर्ट तैयार करने के निर्देश दिए हैं। Rajasthan के लिए नियुक्त पर्यवेक्षकों में से अधिकांश प्रदेश के पड़ोसी राज्यों के नेताओं को एक एक लोकसभा सीट का जिम्मा सौंपा गया है। तो देखिए, लोकसभा चुनावों की तैयारी और साथ ही साथ विधानसभा चुनावों का फीडबैक भी ये जुटा ही लेंगे। जीत की क्या राह हो सकती है जिस पर चलना होगा मिशन 2024 के लिए, उसे तलाशने की कोशिश करेंगे। साथ ही राजनीतिक और सामाजिक समीकरणों को समझेंगे। हर क्षेत्र में जो चुनौतियां सामने आ रही हैं पार्टी के लिए, उनका आकलन किया जाएगा और उसके बाद एक रिपोर्ट तैयार कर दी जाएगी। इसमें यह बात भी खास है कि वो कौन सा चेहरा है जो जीत की प्रबल दावेदारी रखता है या जो पार्टी के लिए जिताऊ हो सकता है, उसके चयन में भी ऑब्जर्वर्स काम करेंगे। निगरानी की जिम्मेदारी चुनावों के लिहाज से इन्हें दी जा रही है और ये पता लगाएंगे कि मोदी सरकार के खिलाफ जनता में किन मुद्दों पर नाराजगी है ताकि उन्हें भुनाया जा सके। कौन सा चेहरा लोकसभा चुनाव में पार्टी की नैया पार लगाएगा, उसे सामने लाया जा सके। पिछले दो आम चुनावों में कांग्रेस एक भी सीट नहीं जीत पाई है प्रदेश में। इधर प्रदेश में अभी बीजेपी के 24 सांसद हैं और एक सीट पर आरएलपी के सांसद हैं। इसमें पैठ बनाना और अपने खाते में एक सीट लाना, ये एक बहुत बड़ी चुनौती कांग्रेस के लिए रहने वाली है, क्योंकि अमूमन होता यह था कि जो विधानसभा चुनाव जीतता था लोकसभा चुनावों में भी उसका अक्स नजर आता था, लेकिन पिछली बार ऐसा नहीं हुआ। सत्ता में आने के बावजूद लोकसभा की एक भी सीट कांग्रेस नहीं जीत पाई। विधानसभा चुनावों को लेकर हलचलें तेज हैं। कांग्रेस की ओर से अलग अलग जिलों में Observer भेजे जा रहे हैं। इसी के चलते आज Observer प्रभु ठोकिया राजसमंद पहुंचे। उन्होंने नगर परिषद सभागार में कांग्रेसी नेताओं की बैठक ली, चुनावी फीडबैक लिया। इसमें विधानसभा चुनाव जिला प्रभारी चेतन डूडी, जिलाध्यक्ष हरीश सिंह, विधायक, पूर्व विधायक और कांग्रेस के पदाधिकारी मौजूद रहे। प्रभु ठोकिया ने कहा कि आगामी चुनाव के लिए कार्यकर्ताओं को पूरी मेहनत के साथ उतरना होगा और आपसी मनमुटाव भुलाकर कांग्रेस प्रत्याशी को विजयी बनाने के लिए काम करना होगा।
और भरतपुर में आज जिला कांग्रेस कार्यालय की बैठक के दौरान हंगामा दिखा। कांग्रेस की लोकसभा पर्यवेक्षक गीता भुक्कल की अध्यक्षता में बैठक हो रही थी। इसी दौरान जिला कांग्रेस कार्यालय पर स्वागत सम्मान कार्यक्रम और टिकट वितरण कार्यक्रमों में कार्यकर्ताओं की अनदेखी को लेकर हंगामा हो गया। कार्यकर्ताओं ने जमकर बवाल मचाया। कार्यकर्ता बैठक को छोड़ जाने लगे, लेकिन कांग्रेस के जिलाध्यक्ष दिनेश सूपा ने कार्यकर्ताओं को समझाया। उसके बाद बैठक दोबारा शुरू की गई। और चलिए रुकते हैं एक छोटे से ब्रेक के लिए।